hello friend, kaise ho? उम्मीद करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। अगर आप लोग भी जून के महीने में कोई सैमसंग का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं तीस हज़ार रुपये से कम के प्राइस पे, तो आप लोगों को इस वीडियो को पूरा जरूर देखना चाहिए। और हाँ, आज की इस वीडियो में आप लोगों को टॉप फाइव स्मार्टफोन बता के कंफ्यूज नहीं करने वाला हूं, क्योंकि आज की इस वीडियो में आप लोगों को टॉप थ्री ऐसे स्मार्टफोन बताने जा रहे हैं जिसमें आप लोगों को तीस हजार रुपए खर्च करके सैमसंग की तरफ से आप लोगों को बेस्ट प्रोसेसर के साथ साथ एक अच्छा खासा कैमरा और एक बड़ी डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। तो बिना देरी करे चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। अगर आप लोग भी सैमसंग का एक बड़ी डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, वो भी क्वालकॉम स्नैपड्रैगन प्रोसेसर के साथ, तो थर्ड नंबर पे जिस स्मार्टफोन ने जगह बनाई हुई है वो हमारा आता है सैमसंग गैलेक्सी A70। इस स्मार्टफोन के प्राइस की अगर हम बात करें तो अट्ठाईस हजार नौ सौ नब्बे रुपए की शुरुआती कीमत में आप लोग इस स्मार्टफोन को ऑनलाइन या फ्लिपकार्ट से आसानी से बाई कर सकते हैं। वही सैमसंग गैलेक्सी A70 के अगर स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को एंड्रॉयड नाइन पाई का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वही परफॉर्मेंस की अगर बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी A70 में आप लोगों को ऑक्टा कोर वाला टू गीगाहर्ट्ज़ प्लस 1.7 गीगाहर्ट्ज़ वाला क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 675 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। तो मतलब इस स्मार्टफोन को आप लोगों को परफॉर्मेंस के मामले में तो कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली। वही सैमसंग गैलेक्सी A70 के अगर मल्टीटास्किंग की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को सिक्स जी बी की रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी की इंटरनेट स्टोरेज देखने को मिल जाती है। तो मतलब इस स्मार्टफोन में सिक्स जी बी की रैम मिलती है, जिसकी वजह से आप लोग सैमसंग गैलेक्सी A70 को काफ़ी टाइम तक यूज भी कर सकते हैं। वहीं डिस्प्ले की अगर बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी A70 में आप लोगों को 6.7 इंच की एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 395 का पीपीआई देखने को मिल जाता है। तो मतलब सैमसंग गैलेक्सी A70 के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को बैक में ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। जो मेन हमारा प्राइमरी कैमरा निकल के आता है वो 32 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। बाकी के दो कैमरे आप लोगों को एट प्लस फाइव मेगापिक्सल के देखने को मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश के साथ। साथ ही साथ सेल्फी के लिए सैमसंग गैलेक्सी A70 में आप लोगों को 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब इस स्मार्टफोन से फ्रंट हो या बैक, दोनों ही मामलों में आप लोग अच्छी खासी फोटो क्लिक कर सकते हैं। वही सैमसंग गैलेक्सी A70 के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में 4500 एम ए एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। वहीं इस स्मार्टफोन में फास्ट चार्जिंग के साथ आप लोगों को यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब अगर आप लोग तीस हज़ार रुपये से कम प्राइस में कोई एक बिग बैटरी बिग डिस्प्ले वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, इसमें आप लोगों को क्वालकॉम स्नैपड्रैगन का प्रोसेसर मिले और हाँ सिर्फ सैमसंग का स्मार्टफोन, तो ये आपके लिए एक बेटर ऑप्शन हो सकता है बिग डिस्प्ले वाले स्मार्टफोन के लिए। अगर आप लोग भी कम प्राइस में एक सैमसंग का बेस्ट स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो सेकंड नंबर पर जिस स्मार्टफोन ने जगह बनाई हुई है वो हमारा आता है सैमसंग गैलेक्सी A51। वहीं इस स्मार्टफोन का अगर प्राइस की हम बात करें तो पच्चीस हज़ार दो सौ पचास रुपए की शुरुआती कीमत में आप लोग इस स्मार्टफोन को ऑनलाइन या फ्लिपकार्ट से आसानी से बाई कर सकते हैं। वहीं सैमसंग गैलेक्सी A51 के अगर स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को latest Android operating system Android 10Q का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं परफॉर्मेंस की अगर बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी A51 में आप लोगों को ऑक्टा कोर वाला 2.3 गीगाहर्ट्ज़ प्लस 1.7 गीगाहर्ट्ज़ प्लस सैमसंग का एक्सिनॉस 9 ऑक्टा का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। वही मल्टीटास्किंग की अगर बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी A51 में आप लोगों को सिक्स जी बी की रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज भी देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ डिस्प्ले की अगर बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी A51 में आप लोगों को 6.5 इंच की एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 405 का पीपीआई भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 6.7 नहीं बल्कि 6.5 इंच की डिस्प्ले देखने को मिलती है। बट हाँ, इस स्मार्टफोन में सुपर एमोलेड के साथ साथ आप लोगों को अच्छा खासा पीपीआई भी देखने को मिल जाता है, जिसकी वजह से इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले को आप लोगों को कोई कमी देखने को नहीं मिलने वाली। वही सैमसंग गैलेक्सी A51 के अगर कैमरा सेगमेंट की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को बैक में क्वाड रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। जो मेन हमारा प्राइमरी कैमरा निकल के आता है वो 48 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। बाकी के तीन कैमरे आप लोगों को 12 प्लस 5 प्लस 5 मेगापिक्सल के देखने को मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश के साथ। साथ ही साथ सेल्फी के लिए इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है। तो मतलब इस स्मार्टफोन में कैमरे के मामले में आप लोगों को काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, क्योंकि आप लोगों को फ्रंट हो या बैक दोनों ही मामले में इस स्मार्टफोन से अच्छी खासी फोटो क्लिक कर सकते हैं। वही सैमसंग गैलेक्सी A51 के अगर बैटरी सेगमेंट की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 4000 एम ए एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। वहीं इस स्मार्टफोन में भी आप लोगों को फास्ट चार्जिंग के साथ यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। तो अगर आप लोग भी कोई सैमसंग का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं वो भी बेस्ट कैमरा फोन के साथ, तो सैमसंग गैलेक्सी A51 आपके लिए एक बेटर ऑप्शन हो सकता है। वो भी पच्चीस हज़ार रुपये की शुरुआती कीमत में आप लोग इस स्मार्टफोन को ऑनलाइन मार्केट से आसानी से बाई कर सकते हैं। अगर आप लोग भी सैमसंग का कोई एट जी बी रैम वाला स्मार्टफोन लेना चाहते हैं जिसमें आप लोगों को बड़ी डिस्प्ले देखने को मिले, इसके साथ साथ आप लोगों को बेस्ट कैमरा भी देखने को मिले और प्राइस हो सिर्फ तीस हज़ार रुपये से कम, तो फर्स्ट नंबर पे जिस स्मार्टफोन ने जगह बनाई हुई है वो हमारा आता है सैमसंग गैलेक्सी A70s। वहीं इस स्मार्टफोन के अगर प्राइस की हम बात करें तो अट्ठाईस हज़ार रुपये की शुरुआती कीमत में आप लोग इस स्मार्टफोन को ऑनलाइन या फ्लिपकार्ट से आसानी से बाई कर सकते हैं। वहीं सैमसंग गैलेक्सी A70s के अगर स्पेसिफिकेशन की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को latest Android operating system Android 10Q का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। वहीं परफॉर्मेंस की अगर बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी A70s में आप लोगों को ऑक्टा कोर वाला टू गीगाहर्ट्ज़ प्लस 1.7 गीगाहर्ट्ज़ वाला क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 675 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता था। मतलब इस स्मार्टफोन में आप लोगों को सैमसंग गैलेक्सी A70 जैसा ही परफॉर्मेंस देखने को मिलने वाला। पर मल्टीटास्किंग की अगर बात करी जाए तो सैमसंग गैलेक्सी A70s में आप लोगों को एट जी बी की रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी की इंटरनल स्टोरेज देखने को मिल जाती है, जहां इसी प्राइस रेंज में आप लोगों को सैमसंग के और स्मार्टफोन सिर्फ सिक्स जी बी रैम देते हैं, but Samsung Galaxy A seventy S में आप लोगों को इसी प्राइस में यानी अट्ठाईस हज़ार रुपये की कीमत में आप लोगों को एट जी बी रैम और वन ट्वेंटी एट जी बी की इंटरनेट स्टोरेज देखने को मिल जाती है। वहीं Samsung Galaxy A seventy S की अगर डिस्प्ले की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में भी आप लोगों को 6.7 इंच की एक बड़ी सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको 395 का पीपीआई देखने को मिल जाता है। तो मतलब इस स्मार्टफोन में ज़्यादा रैम के साथ साथ आप लोगों को एक बिग डिस्प्ले भी देखने को मिल जाती है। वहीं कैमरा सेगमेंट की अगर बात करी जाए तो Samsung Galaxy A70s में बैक में ट्रिपल रियर कैमरे का सेटअप देखने को मिल जाता है। जो मेन हमारा प्राइमरी कैमरा निकल के आता है वो 64 मेगापिक्सल का देखने को मिलता है। बाकी के दो कैमरे आप लोगों को 8 प्लस 5 मेगापिक्सल के देखने को मिल जाते हैं विथ एलईडी फ्लैश के साथ। साथ ही साथ सेल्फी के लिए Samsung Galaxy A70s में आप लोगों को 32 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा भी देखने को मिल जाता है, जहां यह स्मार्टफोन सिर्फ अट्ठाईस हज़ार रुपये की कीमत में आप लोगों को एक अच्छे प्रोसेसर के साथ साथ आप लोगों को एट जी बी रैम देता हूँ। कैमरे के मामले में इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 64 मेगापिक्सल का कैमरा भी देखने को मिल जाता है। वहीं Samsung Galaxy A70s के अगर डिस्प्ले की बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 4500 एम एच की एक बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। फास्ट चार्जिंग के साथ भी इस स्मार्टफोन में भी आप लोगों को यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट भी देखने को मिल जाता है। अगर आप लोग भी इन तीनों स्मार्टफोनों के स्पेसिफिकेशन जानकर कंफ्यूज है कि इन तीनों में से किस स्मार्टफोन को लिया जाए, तो अगर आप लोग का बजट तीस हज़ार रुपये से कम है और आप लोग सिर्फ सैमसंग का कोई बेस्ट स्मार्टफोन लेना चाहते हो तो आप लोगों को Samsung Galaxy A70s की तरफ ही जाना चाहिए, क्योंकि इस स्मार्टफोन में आप लोगों को काफ़ी प्लस पॉइंट देखने को मिल जाते हैं, जहाँ इसी प्राइस रेंज में आप लोगों को इतने अच्छे स्पेसिफिकेशन सैमसंग के स्मार्टफोन में देखने को नहीं मिलते, पर Samsung Galaxy A70s में आप लोगों को काफ़ी अच्छे स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाते हैं। जहाँ Samsung Galaxy A70s के बाई करने के रीजन की अगर बात करी जाए तो इस स्मार्टफोन में आप लोगों को उसी उतने ही प्राइस रेंज में आप लोगों को Qualcomm 6 सीरीज का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है, 6.67 इंच की एक सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। इसके साथ साथ जहां और स्मार्टफोन्स अट्ठाईस हज़ार रुपये की शुरुआती कीमत में आप लोगों को सिक्स जी बी रैम देते हैं, पर Samsung Galaxy A70s में आप लोगों को एट जी बी की रैम देखने को मिल जाती है। जहां कैमरे की अगर बात करी जाए तो और स्मार्टफोनों में आप लोगों को सिर्फ 48 मेगापिक्सल का रियर कैमरा देखने को मिलता है, but Samsung Galaxy A70s में आप लोगों को 64 मेगापिक्सल का बैक का रियर कैमरा देखने को मिल जाता है। बैटरी के मामले में इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 4500 एम एच की बड़ी बैटरी देखने को मिल जाती है। फास्ट चार्जिंग के साथ भी आप लोगों को यूएसबी टाइप सी पोर्ट का सपोर्ट देखने को मिल जाता है। तो मतलब अट्ठाईस हज़ार रुपये की शुरुआती कीमत में आप लोगों को और स्मार्टफोन में इतने स्पेसिफिकेशन देखने को नहीं मिलते, जो कि Samsung Galaxy A70s में आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा स्पेसिफिकेशन देखने को मिल जाती है। सिर्फ इसी वजह से आप लोग अगर तीस हज़ार रुपये से कम प्राइस का कोई सैमसंग का स्मार्टफोन लेना चाहते हैं, इसमें आप लोगों को सब कुछ बेस्ट देखने को मिले तो Samsung Galaxy A70s आपके लिए एक best one of the best choice हो सकती है। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, क्योंकि हम आपके लिए इसी तरह के टेक और टेक्नोलॉजी और स्मार्टफोन के वीडियो ही लाते रहते हैं।